नमस्ते फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपको पिक्चर्स के माध्यम से समझाऊंगा कि hymenoplasty और vaginoplasty में क्या फ़र्क है। समझिए, मेरा नाम डॉक्टर अमित है, मैं एक Plastic Surgeon हूँ और बहुत सारे पेशेंट्स हमसे hymenoplasty और vaginoplasty के कंफ्यूजन के बारे में फ़ोन करके पूछते हैं। यंग लड़कियां पूछती हैं कि मुझे Vagina Tightening करनी है और hymenoplasty भी करनी है। तो ये कंफ्यूजन मैंने पिछले वीडियो में समझाया, बट अब आपको मैं फोटोग्राफ पे दिखाऊंगा डायग्राम बना के कि क्या फ़र्क होते हैं। सो, अगर हम ये देखें कि तो ये वेजाइना की एंट्री है, नॉर्मल hymen की ओपनिंग इतनी सी होती है। जब कोई भी इसमें ब्रेकेज आती है तो hymen ख़त्म हो जाता है और इस तरह साइड में इस तरह hymen के टैग्स रहते हैं। बहुत रेयरली ये भी नहीं होते और ओपनिंग ऐसे हो जाती है। सो, हमारा एम hymenoplasty का क्या है? इस लेयर को वापस बनाना ताकि यहाँ पे ये कंप्लीट हो। इधर से हम लोग टिश्यूज उठाते हैं, इधर से उठा के आपस में उनको एक स्पेशल तरीके से जोड़ते हैं कि वो एक कंप्लीट दरवाज़ा बन जाए, दोनों एंड से ऐसे जुड़ के कंप्लीट लेयर बन जाए। और सामने से ये पूरा एक क्लोज्ड एरिया देखिए, सिर्फ एक छोटी सी ओपनिंग ऊपर की तरफ। तो ये होता है hymenoplasty. ना vaginoplasty क्यों करते हैं? अगर किसी पेशेंट की डिलीवरी हो चुकी है, चाइल्ड बर्थ हो चुका है और बेबी का हेड जब यहां से बाहर निकलता है तो ये एरिया स्ट्रेच आउट हो जाता है और यहां की सारी मसल्स स्ट्रेच आउट होके लूज हो जाती हैं। कई बार इन मसल्स को काट दिया जाता है चाइल्ड बर्थ के टाइम पे, तो ये मसल्स लूज हो जाती हैं जिससे ये एंट्री बहुत बड़ी हो जाती है। तो इसकी जगह ये एंट्री ऐसे हो जाती है। अब प्रॉब्लम्स क्या होती हैं कि एंट्री बड़ी हो गई, मसल्स लूज हो गई, अंदर से वजाइना बड़ा हो गया। सो अगर इसको रिस्टोर करना है तो vaginoplasty surgery करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में समझिए कि vaginoplasty surgery क्या है।